नमामि धन्वंतराय नमः। Hello guys, AYURGANGE welcome you. So guys, आज की जो वीडियो में स्टार्ट करेंगे ऑर्गेनोक्लोराइड हमारा आज का टॉपिक है, पर उससे पहले एक हम जो हमने लास्ट वीडियो अपनी ऑर्गेनोफॉस्फेट डाली थी उसके साइन एंड सिम्टम्स में कुछ डाउट थे, उन डाउट्स को क्लियर करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले जो हम पढ़ रहे थे muscarinic effect. Muscarinic effect, muscarinic को मैंने आपको बताया था ये रिसेप्टर्स होते हैं, जो हमारा ए सी एच का एक्यूमुलेशन होता है वहाँ पर ये निकोटिनिक और मस्कैरेनिक इफेक्ट होते हैं। तो अगर मस्कैरेनिक रिसेप्टर्स पर एक्यूमुलेशन होता है तो वहाँ पर क्या-क्या इफेक्ट आपको देखने को मिलेंगे, चलिए उनको देखते हैं। <clears throat> देखिए, सबसे पहले हमने कहा था स्लज आपको याद करना है, तो एस फॉर सलाइवेशन। सलाइवेशन का मतलब है वहाँ पर क्या होगा, लाला स्राव होगा, मुख से ज़्यादा लाल का निकलेगी, लार निकलेगी। लैक्रीमेशन यानी अश्रुपात होना, ठीक है, आंखों से अश्रु निकलेंगे। यूरिनेशन, ज़्यादा मूत्र त्याग करना। डायरिया हो जाएगा। G I upset, G I upset का मतलब होता है नोजिया, वॉमिट टाइप का लगना, इस तरह की फीलिंग आती है। तो इसमें देखिए जी आई अपसेट जो होता है मेनली हमारा कोडिन इनकोडी इम्पेयर्ड हो जाता है, जो गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्रैक्ट है हमारा उसमें इम्पेयरेशन हो जाता है। इमेसिस इसके बाद में है, इमेसिस का मतलब होता है process which proceed to the vomiting, तो जो वॉमिट होता है उसको एमेसिस बोला जाता है। अब उसके बाद देखिए डाइफोरेसिस, डंबल्स की अगर बात करें तो सबसे पहले डाइफोरेसिस। डाइफोरेसिस का मतलब होता है स्वेटिंग, ठीक है, जो हमारे स्वेदन मतलब जो पसीना निकलने की क्रिया होती है वो होती है डाइफोरेसिस। डायरिया आपको पता ही है, यूरिनेशन वही, मायोसिस हो जाएगा। मायोसिस का मतलब होता है एक्सेसिव कॉन्ट्रेक्शन ऑफ प्यूपिल्स, जो प्यूपिल्स हैं वो बहुत ज़्यादा बार कॉन्स्ट्रिक्शन में हो जाएंगे, बहुत ज़्यादा कॉन्स्ट्रिक्शन दिखाएगी। उसके बाद देखिए इसमें ब्रेडिकार्डिया यानी कि more less than sixty beat per minute हो जाना हार्ट बीट को, ब्रोंकियोस्पाज्म हो जाना, जो हमारी ब्रोंकियल जो ट्री है, ब्रोंकियल ट्री है, वहाँ पर क्या हो जाता है, वहाँ पर एक तरह का नैरोइंग स्टार्ट हो जाती है, जिसको जकड़ लिया हो किसी ने, ठीक है। उसके बाद देखिए लैक्रीमेशन, वस्त्रुपात, एमेसिस वही, वोमिटिंग होना, और सैलाइवेशन यानी कि लालस्राव होना। तो ये हमारे जो है मस्कैरेनिक इफेक्ट है। इनको आप बेसिकली स्लज और डंबल्स जो इसमें लिखा हुआ है उनसे आप याद कर सकते हैं। अब देखिए निकोटिनिक इफेक्ट की बात करेंगे तो मसल फैसिकुलेशन यानी कि मसल में ट्विचिंग हो जाना, twitching of the muscle is known as muscle fasciculation. Cramping होना, वीकनेस, हाइपरटेंशन हो जाना, टैकीकार्डिया, माइड्रा माइड्रासिस। माइड्रासिस मतलब होता है जो हमारी प्यूपिल्स है वो डायलेटेड रह जाती है इसमें, ठीक है। तो ये कुछ सिम्टम्स है। अगर निकोटिनिक जो हमारे रिसेप्टर्स हैं वहाँ पर ए सी एच का एक्यूमुलेशन होता है, जिस रिसेप्टर को ज़्यादा इफेक्ट करेगा उसके उसके अकॉर्डिंग आपको इफेक्ट्स देखने को मिल सकते हैं, वहाँ पर साइन सिम्टम्स आपको देखने को मिलेंगे। तो अब देखिए बात करते हैं सी एन एस की। तो इमोशनल लाइबिलिटी, इमोशनली वो क्या रहेगा, टचिंग में रहेगा, उसको छोटी सी चीज़ भी बहुत ज़्यादा लगेगी, रेस्टलेसनेस हो जाएगी, मतलब वो बिल्कुल भी आराम नहीं कर पाएगा, आरामदायक स्टेज में नहीं रहेगा, कन्फ्यूज़न रहेगा उसे, सीजर्स आएंगे, दौरे पड़ना जिनको कहते हैं, कोमा हो सकता है, कुछ भी ना ध्यान रहकर सीधा कोमा कंडीशन में जा सकता है। तो ये बेसिक है ऑर्गेनोफॉस्फेट्स के एक क्वेरी चीज़ पर, साइन एंड सिम्टम्स पर। आई होप आपको अभी इसमें समझ में आया होगा। अगर अभी भी नहीं आया तो आप मेंशन कर सकते हैं, हम उसमें आपको बता देंगे कौन सी चीज़ में आपको क्या चीज़ की दिक्कत रही है। बाकी तो यही बेसिक्स हैं इसके साइन एंड सिम्टम। अब हम जो बात करेंगे ऑर्गेनोक्लोराइड को अब हम स्टार्ट करेंगे मुख्यतः। ऑर्गेनोफॉस्फेट का ही एक कंपाउंड है ऑर्गेनोक्लोराइड। इंसेक्टिसाइड में मुख्यतः इसका यूज़ किया जाता है। आइए उनको देखते हैं कैसे कैसे उसको आपको करना है याद। इसमें देखिए सबसे पहले टाइप की बात करें तो आयुर्वेद के अकॉर्डिंग एक कृत्रिम विष है, आर्टिफिशियल पॉइजन जिसको बोला जाता है। मॉडर्न के अकॉर्डिंग एग्रोकेमिकल इंसेक्टिसाइड, इंसेक्टिसाइडल पॉइजन बोला जाता है इसको, ठीक है। इसके बाद ऑर्गेनोक्लोरिन का जो क्लासिफिकेशन है वो दो बेसिस पे किया गया है, एक फॉर्मुलेशन बेसिस पर, एक टॉक्सिसिटी बेसिस पर। फॉर्मुलेशन बेसिस पर देखिए क्या क्या है। डाई जो डीडीटी है, डीडीटी यानी मतलब डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरो एथेन, ये है इसका फुल फॉर्म डीडीटी की। हेक्साक्लोरो साइक्लोहेक्सेन होता है, साइक्लोडीन्स होती है, क्लोरोडिकॉन होता है, टॉक्साफिन्स होती है। ये इसके कुछ कंपाउंड्स हैं जो इसके अंतर्गत आते हैं। केवल नाम है बेसिक, एक बार रिपीट कर देता हूँ, डीडीटी, डाइक्लोरो डाईफिनाइल ट्राइक्लोरो इथेन होता है। इसके बाद हेक्साक्लोरोसाइक्लोहेक्सेन होता है, साइक्लोडाइंस होता है, क्लोरोडिकॉन होता है, टॉक्साफिन होता है। तो ये कुछ कंपाउंड्स हैं जो फॉर्मुलेशन कंपाउंड बताए गए हैं इसके ऑर्गेनोक्लोराइन के। इसके बाद टॉक्सिसिटी बेस पर इन्हें दो प्रकार के ग्रुप में बांटा गया है, हाईली टॉक्सिक और मॉडरेट टॉक्सिक। तो हाईली टॉक्सिक जो हमारे होते हैं एल्ड्रीन, डाइएल्ड्रीन, एंड्रीन, ये हमारे तीन बताए गए हैं। इसके बाद मॉडरेट में जो बताया गया है उसमें देखिए डीडीटी, किपॉन और क्लोरडॉन, क्लोरडेन होता है, ये हमारे मॉडरेट टॉक्सिसिटी के बेस पर बताए गए हैं। इसमें हाईली और moderate aldrin, dieldrin, endrin, repeat कर रहा हूँ, डीडीटी, कीपॉन और क्लोरडोइन, क्लोरडेन बताया गया है इसमें। अब इसके बाद देखिए रूट ऑफ एक्सपोजर, वही तीन रूट हमने ऑर्गेनोफॉस्फेट में भी पढ़े थे। ऑर्गेनोफॉस्फेट में भी inhalation, skin eye contact, ingestion, यही आपने तीनों पढ़े थे। इसमें भी यही तीनों चीज़ हैं। अगर इनहेल करते हैं आपको उसको तो देखिए क्या होता है वहाँ पे नोजिया, वॉमिटिंग, हेडेक हो जाता है। स्किन आई कॉन्टैक्ट में अगर आता है तो ईयर, नोज, थ्रोट में क्या होता है, इरिटेशन हो जाता है, ब्लड विजन हो जाता है, विजन आपको ब्लर दिखाई देगा। इंजेशन अगर आप उसको निगल लेते हैं तो लंग इंजरी हो जाती है और डर्मेटाइटिस हो सकता है। डर्मेटाइटिस स्किन का रिएक्शन हो जाता है तो रैशेज क्रिएट हो जाते हैं वहाँ पर, स्किन एलर्जीज क्रिएट हो जाती हैं। अब देखिए इसी क्रम में अगर हम आगे बात चलें करें तो देखिए अब मैकेनिज्म ऑफ टॉक्सिसिटी की बात हम करेंगे तो ऑर्गेनोक्लोरिन जो हमारा है disturb to neuronal membrane mechanism जो इसका है तो ये क्या करता है, डिस्टर्ब करता है न्यूरोनल मेम्ब्रेन जो हमारी होती है नर्वस सिस्टम में, उस मेम्ब्रेन को डिस्टर्ब कर देता है, ठीक है। इनिबिट कर देता है गाबा मीडिएटेड क्लोराइड इन्फ्लक्स को, जो हमारा नर्वस सिस्टम में गाबा क्लोराइड मीडिएटेड इन्फ्लक्स होता है उसको ये डिस्टर्ब कर देता है, जिससे कि सीएनएस की जो एक्टिविटीज़ हैं वो डिस्टर्ब हो जाती हैं। वो आगे देखेंगे क्या क्या हो जाता है। इसमें से जो डीडीटी है उसको थोड़ा मैकेनिज्म अलग बताया है। इसमें देखिए डीडीटी जो है वो क्या करता है तो ये पोटेशियम एंड वोल्टेज डिपेंडेंट जो गेटेड चैनल होते हैं उनको क्या कर देता है, ब्लॉक कर देता है, उनकी एक्टिविटी को डिस्टर्ब कर देता है डीडीटी जो है। इसका अलग से दिया गया है, थोड़ा सा याद कर लीजिएगा।
क्लिनिकल फीचर की अगर बात करें तो देखिए जीआईटी पे क्या इफेक्ट दिखाता है, एनोरेक्सिया, वेट लॉस और वीकनेस, ठीक है। हिपेटोटॉक्सिसिटी अगर होती है वहाँ पर, हिपेटो यानी कि लीवर से टॉक्सिसिटी, लीवर टॉक्सिसिटी अगर होती है तो वहाँ पर देखिए थ्रोम्बोसाइटोपिनिया और परप्यूरा आपको वहाँ पर मिलेगा। सीएनएस में अगर है तो ट्रीमर आएंगे वहाँ पर, एटेक्सिया। एटेक्सिया का मतलब होता है कि इम्पेयर्ड बैलेंस हो जाता है, कोऑर्डिनेशन हो जाता है वहाँ पर ड्यू टू सीएनएस। अब बात करें अगर हम हेमेटोलॉजिकल बात करें तो एनीमिया और ल्यूकीमिया वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। डर्मेटोलॉजिकल में आप देखें तो रैशेज आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब इसमें देखिए लास्ट में एंटीडोट इसकी बताई गई है, बाकी जो इसका, जो इसकी मतलब आप कहें ट्रीटमेंट जो इसका है वो ऑर्गेनोफॉस्फेट की तरह ही चलेगा, वो वीडियो में देख सकते हैं, हमारा पूरा का पूरा वही है, बस एक एंटीडोट इसकी थोड़ी सी अलग बताई गई है। तो क्लोस्टीरामीन, क्लोस्टियारीमीन होती है इसकी जो एंटीडोट होती है, इसको आप दे सकते हैं उसको रिपीटेडली, ठीक है। तो ये इस प्रकार हमारा ऑर्गेनोक्लोरीन भी कवर हो जाता है। सो गाइज ऑर्गेनोफॉस्फेट और ऑर्गेनोक्लोरीन हमने कवर किया। I hope you like the video. आपको अगर कोई क्वेरी आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं। So thank you guys for watching the video. Please like, share and subscribe to the channel. Thank you guys.